Target B.Ed 90%, five secret habits of a topper student. Topper students की वो फाइव Secret हैबिट्स क्या हैं जिनको फॉलो करके वो बीएड को 90% चेज कर पाते हैं, प्लस अपने क्लास के टॉपर भी बनते हैं। आज भी जिस स्टूडेंट ने इन फाइव सीक्रेट्स को समझ लिया उसको 90% लाने से प्लस क्लास का टॉपर बनने से कोई रोक नहीं सकता है। एक से बढ़कर के एक सीक्रेट्स हैं, जिसने भी क्लास को लास्ट तक देखा वो अपने क्लास में 90% लाने का हकदार तो होगा ही होगा, प्लस टॉपर बनने से भी उसको कोई रोक नहीं सकता है। दोस्तों, हर क्लास में मुख्यतः दो प्रकार के स्टूडेंट होते हैं, एक वो जो पढ़ाई में वीक होते हैं, कमजोर होते हैं, और दूसरे वो जो पढ़ने में बहुत अच्छे होते हैं। और उनमें से भी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका नाम हर बार क्लास के टॉपर्स की लिस्ट में होता है। आप शायद एक टॉपर भी हो सकते हैं और एक वीक स्टूडेंट भी, लेकिन बात जब एक टॉपर स्टूडेंट की आती है तो अक्सर हमारे माइंड में ये आता है कि यार वो पता नहीं कितने घंटे पढ़ता होगा, पता नहीं उसका दिमाग कितना तेज होगा, शायद इसीलिए वो टॉप करता होगा। लेकिन फ्रेंड्स, आपका ये सोचना गलत है, because किसी भी स्टूडेंट के पास कोई भी सुपर पावर नाम की चीज नहीं होती है। ऊपर वाले ने सबको एक जैसा माइंड दिया है। टॉपर्स को कोई गॉड गिफ्टेड ब्रेन नहीं मिलता और ना ही उनमें कोई सुपर पावर्स हैं। अगर आप चाहो तो आप भी एक टॉपर बन सकते हो, आप भी 90% बीएड में चेंज कर सकते हो। आपके अंदर भी वो कैपेबिलिटी है, वो योग्यता है, वो कैपेसिटी है जो एक टॉपर के अंदर होती है। बस जरूरत है तो थोड़ा ऑब्जर्व करने की। टॉपर स्टूडेंट की कुछ स्पेशल हैबिट्स होती हैं जिन्हें वो फॉलो करते हैं, शायद ये हैबिट्स ही उन्हें टॉपर बनाने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। और अगर आप भी उन हैबिट्स को फॉलो करेंगे तो एक टॉपर बन जाएंगे। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए इतनी स्पेशल होने वाली है कि आप सोच भी नहीं सकते। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। इस वीडियो से आपको वो चीजें सीखने को मिलेंगी जो आपको भी टॉपर बनाएंगी, प्लस आप बीएड में 90% चेज कर पाओगे, क्योंकि ये बीएड का रिजल्ट ही तय करेगा कि आप गवर्नमेंट टीचर बन पाते हो या नहीं। तो फिर देर किस बात की, आपके सामने है हैबिट नंबर वन, प्रॉपर प्लानिंग। ये हैबिट नंबर वो है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से प्रॉपर प्लानिंग की जाती है। अगर आप किसी काम को करने से पहले प्लानिंग नहीं करते हैं ना, तो याद रखिए आप उस काम में फेल होने की प्लानिंग कर रहे होते हैं। आपको एक प्रॉपर प्लानिंग करनी है कि आपके टोटल कितने सब्जेक्ट्स हैं और किस सब्जेक्ट को कितना टाइम देना है। और फर्स्ट ऑफ ऑल अपने सिलेबस को अच्छी तरह एनालाइज करना है। छोटे-छोटे गोल्स बनाएं, जैसे कि एक वीक में इतने चैप्टर्स तो कंप्लीट करने ही हैं, चाहे जो हो जाए।
और अपने टारगेट को डेली बेसिस पे छोटे-छोटे गोल्स में डिवाइड कर दें। फॉर एग्जाम्पल कि एक दिन में मुझे साइकोलॉजी का एक चैप्टर तो कंप्लीट करना ही है, इसे लर्न करना ही है, और जिस चैप्टर या टॉपिक को पढ़ें साथ में उसको यूट्यूब पर सर्च कर लें, क्योंकि कई बार चीज़ें अपने आप समझ नहीं आती हैं, तो आप क्लासेज देखकर भी समझ सकते हैं, आप हमारी क्लासेज देख सकते हैं और फिर खुद अपने आप पढ़ें। इस तरीके से जब आप छोटे-छोटे गोल्स को अचीव करेंगे तो आपको पढ़ने में मज़ा आने लगेगा, फिर आप इंटरेस्ट के साथ इफेक्टिवली अपनी स्टडी कर पाओगे। सो फ्रेंड्स, ये थी हैबिट नंबर 1। अब बात करते हैं हैबिट नंबर 2 की। प्यारे दोस्तों, आपके सामने प्रेजेंट है habit number 2, track your time schedule. Track your time schedule क्या है? My dear friend, first of all आपको यह देखना होगा कि दिन भर में आप क्या-क्या काम करते हैं, यानी किस-किस काम में अपना टाइम स्पेंड करते हैं। अपने पूरे दिन को ऑब्जर्व करें कि आप कितना टाइम पढ़ाई को देते हैं, कितना टाइम अपना घर का काम या जॉब करते हैं या कॉलेज में स्पेंड करते हैं, और कितना टाइम दोस्तों के साथ, कितना टाइम इंस्टाग्राम पर रील्स देखने में, मोबाइल पर अंगूठा घुमाने में कितना टाइम स्पेंड करते हैं। अगर आप अपनी फुल डे की एक्टिविटीज को ध्यान से ऑब्जर्व कर लेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि बहुत सारा टाइम कुछ भी ना करके वेस्ट कर देते हैं आप। हम सबको एक समान, एक बराबर 24 आवर्स ही मिलते हैं। टॉपर्स के पास भी इतना ही टाइम होता है, बट उन्हें पता होता है कि कितना टाइम किस काम को देना है। अगर आप भी ऐसा ही करते हो और अपने टाइम को मैनेज करके अपनी फालतू की एक्टिविटीज को डेली लाइफ से कट कर देते हो और उस टाइम को पढ़ाई में यूज कर लेते हो, तो आप भी एक टॉपर बन सकते हो, आपके भी 90% आ सकते हैं। इसीलिए अपने टाइम को प्रॉपर मैनेज करो और जितना ज्यादा हो सके अपना टाइम स्टडी को ही दें। My dear friend, आपके सामने है habit number 3। Habit number 3 है self discipline. My dear friend, अगर आप एक टॉपर बनना चाहते हो तो आपको खुद के प्रति ईमानदार रहना होगा। अगर आप अपनी पढ़ाई सही समय पर नहीं कर रहे हो और जो टारगेट आपने सेट किए हैं, जो गोल्स आपने बनाए थे, अगर आप उन्हें अचीव नहीं कर रहे हो तो आप खुद को ही धोखा दे रहे हो, अंधेरे में ले जा रहे हो। आपको एक सेल्फ डिसिप्लिन मेंटेन करना होगा, because आप ही वो इंसान हैं जो खुद का फ्यूचर डिसाइड कर सकते हो। और फ्यूचर डिसाइड होगा इस बात से कि आप आज क्या कर रहे हो, आप प्रेजेंट में क्या कर रहे हो। अगर प्रेजेंट टाइम आपने फालतू के कामों में वेस्ट कर रहे, कर दिया तो फ्यूचर में आपको बहुत मेहनत की जरूरत होगी। अगर प्रेजेंट में मेहनत करते हो तो फ्यूचर ब्राइट हो जाएगा, अपना कैरियर बना पाओगे। इसीलिए कभी भी अपने आप को धोखा मत देना। जो भी प्लान बनाओ उसको हर हाल में फॉलो करो और अपने आप को डिसिप्लिन में रखो। तो डियर फ्रेंड, ये था हमारा सेल्फ डिसिप्लिन। चलिए पहुंचते हैं हैबिट नंबर 4 पे।
आपके सामने है habit number 4, read, repeat and revision. My dear friend, read, repeat and revision क्या होता है? मैंने कल के भी क्लास में बताया था। रीड, जितना भी पढ़ें उसको बेहतरीन तरीके से पढ़िए, उसको रिपीट करिए, उसको समय समय पर एक समय अंतराल के बाद उसको रिवाइज करें। एक नहीं, दो नहीं, मल्टीपल रिविजन्स करने चाहिए, कई बार रिवाइज करना चाहिए हर टॉपिक के, ताकि एग्जाम टाइम आपके ऊपर पढ़ाई का प्रेशर ना रहे, आपके ऊपर बर्डन भी कम रहे और एग्जाम में फ्री माइंड होकर के आप अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे पाएं। आज की लास्ट हैबिट जो कि सबसे सुपर इंपॉर्टेंट है, last habit number 5, last month preparation. ये बहुत कमाल की हेडिंग है, हैबिट है आपकी लास्ट मंथ प्रिपरेशन की। इसको जिसने समझ लिया वो बेहतरीन, डेफिनेटली बहुत बेस्ट कर पाएगा। फ्रेंड्स, फाइनल मंथ का ही वो प्रिपरेशन है जो आपका रिजल्ट डिसाइड करेगा। आप एग्जाम से एक मंथ पहले क्या पढ़ते हो, कितने टॉपिक्स कवर कर पाते हो, यही आपके एग्जाम का रिजल्ट डिसाइड करेगा। इसलिए अपने लास्ट मंथ को फुल डेडिकेशन के साथ यूज करें। अपने लास्ट मंथ में आपने पूरे साल जो भी पढ़ा है उस पर एक बार नजर जरूर डालें। मतलब फास्ट रिवीजन, आपको लास्ट मंथ में अपनी तैयारी को नेक्स्ट लेवल पर, हाई पीक पर लेकर के जाना है। आपको ये सोच करके पढ़ना है कि बस ए-, ये एक ही तो महीना है इस क्लास का, ये बुक्स वापस मुझे कभी नहीं पढ़नी पड़ेंगी। तो जब लास्ट बार ही पढ़ना है इन बुक्स को तो थोड़ा प्यार से पढ़ लेता हूं और आपको मजा भी आएगा। इससे आपका माइंड बर्डन फ्री रहेगा और अपनी तैयारी अच्छे से कर पाओगे। प्यारे दोस्तों, आज की इस क्लास के मेरे फाइनल वर्ड्स आप लोगों के लिए हैं, बिलीव इन योर सेल्फ। एक टॉपर बनने के लिए आपका खुद पर विश्वास होना बहुत जरूरी है। अपने आप को विश्वास दिलाओ कि वो मैं ही हूं जो टॉप कर सकता हूं, 90% चेंज कर सकता हूं, क्रॉस कर सकता हूं, दूसरा कोई नहीं। Dear friend, follow these steps and believe in yourself. One day you will be topper. Thank you. I want one like, one comment from you. Thank you. मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास।